रिलेस्टेंशिप में दो तरह के लोग होते हैं पहले लोग वो होते हैं जो अपने पार्टनर के पीछे भागते हैं जो हमेशा अपने पार्टनर के लिए रोते हैं और दूसरे लोग रिलेस्टेंशिप में वो होते हैं जिनके पीछे उसके partner भागते वो नहीं भागते, जिनके लिए उसके partner रोते वो नहीं रोते, तो यह सा क्यों होता है, इन दोनों तरह के लोगों में क्या फर्क होता है, एक ही फर्क होता है, उन दोनों की आदते अलग अलग होती, according to relation, आपकी आदते सब अच्छी है, तो पार्टनर आपके पीछे आएगा अगर आपकी आदते सारी खराब है according to relation तो आपको हमेशा अपने पार्टनर के पीछे भागना पड़ेगा तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा प्यार में हमेशा जीतने वाले लोगों की आदत जो यसी आदते जो हमेशा आपको प्यार में जीताएगा आपको कभी भी प्यार में अपने पार्टनर के सामने हाथ नहीं फिराना पड़ेगा कभी भी उनको रिक्वेस्ट नहीं करना पड़ेगा तो वीडियो सुरू करने से पहले मैं आप सबको बताना चाता हूँ कि description box में मैंने facebook की link instagram की लिए और मेरे website की link जहां पर मैं love और relation के बारे में आर्टिकल लिखता हूं वो सब दिया हुआ है बात करते हैं प्यार में जितने वाले लोगों की habit के बारे में और सबसे पहले बात करते हैं कि कभी भी आपको सामने से अपने partner को propose नहीं करना जाए कहीं यहां पे सोचते हैं कि अपने पार्ट्र को सामने से Propos करना चाहिए, व्युक़् कि हम प्रपोज नहीं करेंगे, तो हमारे हाथ में यह मौका आया होता है उस इंप्रेस करने का या उसके साथ relation बढ़ने का जो मौका होता है, वह चला जाता है. यह बात में आपको समझाऊगा कि आपको कैसे करना है लेकिन उससे पहले आपको यह समझना चाहिए कि प्यार में और यह relation में हमें सामने से प्रपोस क्यों नहीं करना चाहिए देखो यह शुरू आते चीज़े होती ना बहुत मॉस्ट इंपोर्टन चीज होती है प्रपोस करने का मदलब होता है कि आपको जरूरते उस इंसान को नहीं वो तो सिपोसिप आपको एक्सेप करता है या आपको रिजेक करता है तो पहले से जो उनका स्थान होता है वो आपसे बढ़ जाता है आप उसे एक प्रपोजल दे रहे हो अब उसकी मर्जी है कि वो एकसेप करे या उसको रिजेक करे तो यहां से यह चीजे ते होना सुरू हो जाती है धीरे जीरे और उसके बाद रिलेशन में आते हो आप भाव देते हो भाव खाते यूगी आपने प्रपोज किया आपको जरूरते लोगों का ऐसा माइंट सेट बन जाता है तो प्रोब्लम यहां भी यह आपके मन में आये होगी यह प्रपोज नहीं करेंगे तो ऐसा कैसे होगा कि उनका हमरे साथ इलेसन बने यहां तो हमारी 50 परसंद कखी भी आपने पार्टर की सारी बातों को फेल मत करो कभी अपने पार्टर की सारी बातों को मानों मत कभी कबार उसको ना बोलना सिखो कभी एक बार उसकी बातों को मना करना सिखो क्या होता कि most of time जो आपका partner आपको कहता है कि अभी मुझे call करना अभी मुझे बात करना है तो आप कभी भी उनको मना नहीं करते अपना काम छोड़ देते हैं कहीं बार वो आपको मिलने के लिए बुलाते हैं तब पॉस हूं मैं order दे रहा हूं और जो मेरा servant है उसको फोलो कर रहा है तो पर ग्रांटेट यहां से लिना सुरूर कर देता है तो कभी-कभी आपको खुद का अस्टित्वह यहां पर रिलेस्ट में रखना है तो उनकी बातों को मना कर दो ओल्वेज उनकी सारी बातों को मना कर आजाए हर चीज में मना करोगे तो सही नहीं लगगा कुछ बाते तो ऐसी भी होगी ना चोपको वसन नहीं तो उन बातों को मना कर दो सिफ़ों सिफ उनका मन रखने के लिए सारी बाते यस मत करो तो उनको समयझ में आएगा कि यह एक मेतरा इंसान है और हम दो लोगा इस पार्टनर के लिए वेट करते हो ना तो जब आप उनकी वेट करते हो तो आप उनके लिए तरपते हो तो यह आपकी तरप है ना उनके लिए आपका इंटरस्ट बढ़ जाता है पहरे से भी ज्यादा आपको उनके लिए इंटरस्ट बढ़ जाता है क्योंकि आप उनके वेट करवा कुछ चीजों में को लेने के लिए SMS का रिपले देने के लिए मिलने के लिए उनको थोड़ा-थोड़ा तरपा पर मुझसे अपके पार्टनर को आपके रिलेशन में आपके साथ आपको इसा एक्सप्रियस करवाना है जैसा उन्होंने लाइफ में कभी पहले नहीं किया है कुछ भी हो सकता है जब आपको बहुत कुछ पता चल जाता है वह कहां पड़े हैं कि रहते हैं कि अपने लाइट सब्सक्र queremos मनें इसा इंक साथ कर सकते हो रहे कि अपका पार्टन कभी भी बहएर अकेले नहीं गया तो आप उनको लेकर जंगल में जा सकते हो अकले में जहां पे थोड़ा सा डर भी लगता है लेकिन उसको मज़ा भी आता है तो वो आपके साथ आता है पुरा दिन आप दुनों अकले जाते हो जंगल पे जहां पे किसी को कुछ भी पता नहीं होता तो पुरा दिन आने के बाद तो कहेगा कि यार आज जो मज़ा है ना क्यूंकि ऐसा मैंने लाइफ में कभी भी पहले की नहीं किया था यह तो जर्श में आपको एक्जांपल दे रहा था लेकिन एसी कुछ भी चीज और भी हो सकती कि मैं और मेरा बोई फ्रेंच में और अपनी गर्र्फरेंग के साथ बारे में बात करिए लेकिन इसका पार्ट्टू चल्दी में बनाओंगा और फिर से में पब्लीज करूंगा उसका वेट करिएगा आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, इसके बारे में कुछ कहना जाता हूँ तो कोमेट करें और वीडियो दो पर पहली बार आए तो चैनल को सब्क्राइब चरूर करें ठेंक्यू सौब मेटी वीडियो नच्छिने टाइथे लाइक चेंडी, शेर चेंडी, सब्स्राइब चेंडी, रेगुलर नुटिक पेशिन्स कोसं, बेल बटर में, प्रेस चेंडी